छत्तीसगढ़ में कांग्रेस पार्टी के सबसे विवादित नेता कहे जाते हैं बृहस्पति सिंह, जो बगल के फ्रेम में आपको दिख रहे हैं, उन्हीं से बातचीत करेंगे। एक बार फिर वो सुर्खियों में आए हैं, उनका एक बयान फिर से मीडिया और राजनीति में चर्चा का विषय बना हुआ है। आखिर क्या दिक्कत है T.S Singhdeo से आपको?
T.S Singh देव से हमारी कोई खेती बाड़ी की दुश्मनी है क्या? ये रॉन्ग क्वेश्चन राइट जगह में नहीं पूछे जाते हैं।
जी।
नंबर वन। नंबर टू, विवादित जो आप बोल रहे हैं, किस रूप में विवादित बोल रहे हो?
हाँ।
क्या कांग्रेस का लीडर भाजपा पक्ष में प्रचार करे और उस बात को बोले तो विवादित हुआ?
हाँ।
ये बात तो उनसे पूछो ना।
अच्छा, ये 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 बताइए ना, कैसे प्रचार किया, इसको थोड़ा सबूत सा, कुछ समझाइए।
आपके आपके टीवी चैनलों में हमने देखा है, सभी के चैनलों में, जब T.S Singh देव साहब चार पन्ने का इस्तीफा लिख रहे थे, क्या लिखे थे?
हाँ। हाँ। हाँ, आवास योजना वाला।
क्या लिखे थे?
हाँ हाँ।
आपसे पूछ रहा हूँ। 700 आवास, प्रधानमंत्री आवास का सरकार ने पैसा नहीं दिया है।
सात लाख इक्यासी हजार।
सात लाख आवास का पैसा नहीं दिया है, ये आरोप लगाया।
हाँ हाँ हाँ, पक्का लगाया।
मंत्री हो के सरकार के खिलाफ आरोप लगाया है।
हाँ।
ये ये उन्होंने अनुशासनहीनता किया या नहीं?
हम्म हम्म।
कांग्रेस के खिलाफ उन्होंने बोला कि नहीं?
हम्म।
और भाजपा के विपक्ष में इन्होंने माहौल तैयार किया कि नहीं?
अच्छा, वो दो तीन साल पहले से ही चल रहा है।
दो तीन साल पहले की बात नहीं, चुनाव के पहले की बात है।
हाँ।
नंबर वन, अधिवेशन हुई छत्तीसगढ़ में कांग्रेस का, सारे नेताओं ने, खड़गे जी सहित सब लोगों ने कहा छत्तीसगढ़ की जनता को जो वादा हमने किया था पूरा कर दिया।
हाँ। हाँ हाँ। हाँ।
तो एक हफ्ते चार दिन के अंदर ही T.S Singh देव साहब ये कहते हैं कि छत्तीस में से बारह वादे पूरे किए गए हैं। मतलब अपने सारे नेताओं से बड़े हो गए, आप उनको चुनौती दे दिए। ये अनुशासनहीनता नहीं है?
हम्म।
ये कांग्रेस के विरोध में नहीं है क्या? भाजपा के पक्ष में आपने माहौल पैदा नहीं किया क्या? रायगढ़ में प्रधानमंत्री जी आए, जो उसको आपके सारे नेता बोल रहे हैं कांग्रेस के कि मोदी जी कांग्रेस के साथ भेदभाव कर रहे हैं, पक्षपात कर रहे हैं, सौतेला व्यवहार कर रहे हैं, और आप डिप्टी सीएम होकर T.S Singh देव साहब भरे मंच से बोलते हैं कि जितना उम्मीद छत्तीसगढ़ को था उससे ज़्यादा मोदी जी ने मदद किया है, कर रहे हैं और करेंगे। मतलब एक तरह से कांग्रेस गलत कर रही है और भाजपा बहुत अच्छा काम कर रही है। ऐसा भरे मंच से आपने संबोधन करके संदेश दिया, तो ये कांग्रेस को आप नुकसान का करने का काम नहीं किया क्या? इसके खिलाफ कार्रवाई नहीं होना चाहिए था क्या? और उस समय जो छत्तीसगढ़ के प्रभारी थे, तत्काल उनको हाईकमान को रिपोर्ट करना नहीं चाहिए था क्या? तो एक तरह से छत्तीसगढ़ के प्रभारी और मिस्टर T.S Singh देव साहब, ये दोनों ने मिलकर कांग्रेस को क्षति किया, नुकसान पहुंचाया, जिसके कारण आज कांग्रेस का मुख्यमंत्री बनता, कांग्रेस सरकार बनती, आज भाजपा की सरकार शपथ लेने जा रही है।
आपको भी टिकट नहीं मिला इस बार, क्या इसके लिए ऐसा?
ये टिकट के सब्जेक्ट अलग है।
हम्म।
बाईस लोगों को हाईकमान ने टिकट काटा था इन्हीं लोगों के कहने में, इन्होंने गलत गुमराह किया हाईकमान को, जिसमें से पंद्रह
इन्हीं लोगों के में मतलब T.S Singhdeo के।
T.S Singhdeo सीसी में मेंबर थे जिन्होंने खुल के विरोध किया इन 22 विधायकों का और शैलजा मैडम सपोर्ट की और टिकट काट दिए गए।
हाँ। हाँ। हाँ।
15 विधायक के हर जगह जहां 15 जीतने वाले थे, ये बाईस में से 15 जीत के आए होते तो आज हमारी सरकार बन गई होती।
हम्म।
तो ये सरकार को विदा करने में, कांग्रेस को नुकसान करने में कोई कसर नहीं छोड़े, इसलिए इनके खिलाफ सख्त कार्रवाई होना चाहिए। हमने हाई कमान को पत्र लिखा है, खुद भी जाके मिल के अवगत भी कराएंगे।
आपको भी तो नोटिस जारी हो गया, आपको भी तो अपने राजनीतिक करियर को ठीक रखना है ना, इससे नुकसान होता होगा मुझे लगता है।
ऐसा अगर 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 हम कांग्रेस के पीठ में छुरा मार रहे हो, कांग्रेस साथ गद्दारी कर रहे हो, भाजपा को लाभ पहुंचा रहे हो, अगर इस बात के लिए अगर हमको नोटिस मिलेगा ऐसे लोगों के विरोध करने में, तो मुझे स्वागत है और मुझे खुशी है कि जितना खिलाफ हमारे खिलाफ कार्रवाई करना हो करना चाहिए, लेकिन कभी मैं चुप नहीं रहूंगा, सच की आवाज़ बुलंदी करूंगा और सच्चाई की जीत होगी।
ये बताइए कि अभी जो बीजेपी की सरकार छत्तीसगढ़ में बन गई, जो आप कह रहे हैं कि जो नहीं बननी थी कांग्रेस की बननी थी, तो उसमें T.S Singhdeo की भूमिका बता रहे हैं, क्या T.S Singhdeo अभी भी उनके लिए वैकेंसी है वहाँ?
देखिए, जिस तरफ से T.S Singhdeo साहब भाजपा को मदद किए हैं, अमित शाह जी से लगातार भाजपा नेताओं से पहले मिलते रहे हैं, ओम माथुर से भी मिले हैं, फोटोग्राफ वीडियो आप लोगों के माध्यम से मैंने देखा था, तो मेरे ख्याल से T.S Singhdeo साहब को फिर से भाजपा नेताओं से बात भी करनी चाहिए और गिफ्ट में भाजपा को कम से कम गवर्नर तो बनाना ही चाहिए, राज्यपाल बनाना ही चाहिए।
राज्यपाल, अच्छा, तो एक चीज़ आप मुझे ये बताइए कि ये सब चीज़ हो रहा है, अब सरकार नहीं है आप लोगों की छत्तीसगढ़ में, तो आप अभी जाएंगे दिल्ली, दिल्ली में आप शिकायत करेंगे, इसके बाद क्या होगा? ये तो बयानबाजी और पार्टी तो उनको बड़ा बड़ा जिम्मेदारी देती रहती है लगातार। इससे पहले भी वो जो जिनको टिकट मिलना था, जिन पांच राज्यों में चुनाव होना था, उसके लिए उनको प्रभारी बनाया गया था, उनको बड़ा जिम्मेदारी दिया गया था। तो आप आरोप पिछले बार भी लगाए थे, सब कुछ लगाते हैं, उसके बाद भी होता क्या है?
राजनीति में ये सब चलता रहता है, किसी की शिकायत किसी की वो अलग मैटर होता है, लेकिन जिन लोगों ने गलत किया उनके खिलाफ कार्रवाई होना चाहिए, भले देर से होता है होता है।
हाँ। हम्म। हम्म।
बड़े से बड़े नेताओं को मैंने देखा है बहुत टॉप में पहुंचते और बहुत नीचे भी आते। ये दिन दूर नहीं होगा जब सच्चाई एक दिन खुलेगा और जो पीठ के कांग्रेस के साथ धोखाधड़ी कर रहे हैं, जो कांग्रेस को नुकसान पहुंचा रहे हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई होगी और एक दिन उनको उचित न्याय मिलेगा, उनका जो जगह है वहाँ वापस आएंगे वो।
कैसे बनेगी छत्तीसगढ़ में अब कांग्रेस की सरकार? अब पाँच साल तो विपक्ष में रहना पड़ेगा आप लोगों को।
जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी ने 15 साल सरकार चलाया और पैंसठ सीट जीतने का दावा किए थे अमित शाह जी और 15 सीटों में सिमट गए थे, उसी तरह से अभी हम लोगों ने दावा किया था 75 सीट जीतने का, 35 सीट में सिमट गया। तो जिस तरह से 15 से ये चौवन सीट आ गए हैं तो हमारे भी पैंतीस सीट से पचपन सीट आने में कोई दिक्कत नहीं होगा।
अभी भी कांग्रेस में रहेंगे या पार्टी कोई बड़ा एक्शन लेगी तो?
बिल्कुल कांग्रेस में रहेंगे, कांग्रेस के लिए हैं और कांग्रेस के लिए काम करेंगे। आदिवासी आदमी बिकता नहीं है, कुर्सी का लालच भागता नहीं है। ये राजा महाराजा लोग भागते हैं, चाहे ग्वालियर महाराजा हो चाहे सरगुजा महाराजा हो।
इतना बड़ा बड़ा बयान देते हैं बड़े बड़े लोगों के खिलाफ, तो आपको डर नहीं लगता?
किस बात का, किस बात का डर भाई?
किसी भी प्रकार से राजनीतिक हत्या, कुछ भी डर?
नहीं, इस तरह का किस तरह का बात?
हाँ,
सिर्फ मारने और बचाने का अधिकार ईश्वर का हाथ में होता है।
अच्छा।
राजनीति करने आए हो जनता के जनप्रतिनिधि की, बेबाकी से जनता की बात करो और आपके पार्टी के अंदर में कोई गद्दारी कर रहा है तो दमदारी से बात को उठाना चाहिए, सच्चाई सामने लाना चाहिए, एक दिन सच्चाई की जीत होती है।
हम्म। बघेल साहब के लिए कुछ कहेंगे, उनके काम को, उनके नाम को कैसे देखते हैं? क्योंकि छवि उनकी भी थोड़ी ख़राब हुई है बोलते हैं ईडी वाले मामले में।
इस मामले में बघेल साहब से आप लोग रोज इंटरव्यू लेते रहो, उनसे पूछ लो तो ज़्यादा बेहतर होगा।
नहीं, आपके आपके मन में भी तो चल रहा होगा कि आपके मुखिया रहे।
नहीं, हमारे सभी नेता सम्मानित हैं और सबका हम सम्मान करते हैं।
ठीक है, तो बृहस्पति सिंह को सुन के आपको भी समझ में आ जाएगा कि छत्तीसगढ़ कांग्रेस में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। रायपुर से एबीपी न्यूज़ के लिए रवि मेरी।